नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं SSC MAKER में। तो आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो फाइनल रिजल्ट है ये आपका आ चुका है। आपने यहां पर देखा होगा कितना फास्ट इस वैकेंसी के प्रोसेस को खत्म किया गया है कि तीन से चार महीने में आपका फॉर्म भरवाने से लेके और आपका फाइनल रिजल्ट तक यहां पर डिक्लेयर कर दिया गया है। ठीक है, आपको पता है कि नवंबर दिसंबर में इसका पेपर हुआ है, अभी कुछ दिन पहले इसका आपका फिजिकल कराया गया है और इसके साथ आज इसका फाइनल रिजल्ट यहां पर आ चुका है। एक बार हम लोग देखेंगे क्या आया है रिजल्ट में, और जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उन सभी बच्चों को SSC MAKER के पूरे परिवार की तरफ से बहुत बहुत बधाई। आपके लिंक में एक गूगल फॉर्म दिया गया है, कमेंट बॉक्स के लिंक में एक गूगल फॉर्म दिया गया है। उस गूगल फॉर्म को आप सभी बच्चे जिनका भी सिलेक्शन हुआ है उसको जरूर भरिएगा, ठीक है। और बाकी जो बच्चे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको आगे क्या करना है, देखिए आगे मैं आपको बता दूं यहां पर क्या हुआ है। अभी कुछ दिन पहले जैसे बच्चे बता रहे थे जब इसका आंसर किया था कि सर मेरे इतने नंबर बने हैं, इतने नंबर बने हैं, मतलब कटऑफ से आप समझ लीजिए वो बच्चे पांच छह नंबर ऊपर थे। लेकिन अब फिजिकल इसका ऐसा हुआ कि बहुत से बच्चे यहाँ पर फिजिकल से रिजेक्ट हुए, ठीक है। तो सभी बच्चों को बता दूं कि देखिए आगे अगर अभी देखेंगे तो आपके पास एसएससी जीडी की वैकेंसी है, आपके पास यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी है, तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है क्योंकि आप ऑलरेडी एक जो इसका कटअप था दिल्ली पुलिस का, आप उससे बहुत आगे हैं, ठीक है। कई बच्चे दो नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, आज मैसेज आ रहे हैं कि सर मेरा कटअप से तो छह नंबर ऊपर है लेकिन मैं फिजिकल से बाहर हो गया, फिजिकल के लिए मैंने इतनी तैयारी की, ये की, ये सारी चीजें हैं। क्या क्या गलतियां रह रही हैं, एक छोटी सी चीज यहां पर हमको ध्यान देने वाली बात है। आप पीछे कई एग्जाम्स देख लीजिए, सीपीओ के एग्जाम हो, चाहे जीडी का एग्जाम हो, चाहे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हो, पेपर दीजिए, उसके बाद तुरंत रिजल्ट आता है और 10-15 दिन में आपको फिजिकल के लिए बुला दिया जाता है। तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि बहुत अच्छा अच्छा नंबर लेके बैठे हैं लेकिन फिजिकल में जा ही नहीं पा रहे, पंद्रह दिन का समय मिला, वो इंतजार करते हैं रिजल्ट आएगा तब हम जाएंगे दौड़ने, उसके बाद हम जाएंगे फिजिकल देने, ठीक है। और दस दिन का समय मिलता है, दस दिन में फिजिकल आपका बन ही नहीं पाता है, ठीक है। तो इसीलिए सारे बच्चों को, खासकर जीडी वाले बच्चे, यूपी पुलिस कांस्टेबल के बच्चे, बहुत जल्दी वैकेंसी का प्रोसेस खत्म होने वाला है, ठीक है। तो आप सभी लोग फिजिकल एक्टिविटी भी अपनी स्टार्ट रखिएगा इसके साथ, क्योंकि बहुत कम समय मिलेगा आपको, हो सकता है आपको भी बीस पच्चीस दिन में, एक महीने के अंदर फिजिकल के लिए बुला लिया जाए, ठीक है। तो थोड़ा सा रिजल्ट पे नजर डालेंगे, क्या है, कैसे चीजें हुई हैं, कहाँ पे चीजों जो बच्चे सेलेक्ट नहीं हो पाए हैं, कहाँ पे दिक्कत आया है, ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पर देखेंगे। देखिए अगर ये आपको क्लियर दिख रहा हो, और बाकी ये आपके SSC MAKER के टेलीग्राम चैनल पे भी ये लिस्ट आपकी पड़ी हुई है। आप यहां पर देखेंगे कि छियासी हजार कैंडिडेट थे जो यहां पर शॉर्टलिस्ट हुए थे आपके फिजिकल के लिए।
छियासी हजार में से यहाँ पर बत्तीस हजार बच्चे तो फिजिकल देने गए ही नहीं। अब आप सोच रहे होंगे इतना बड़ा नंबर बत्तीस हजार बच्चे फिजिकल देने क्यों नहीं गए? क्योंकि फिजिकल में टाइम मिला कहाँ, ठीक है, पंद्रह से दस बारह तेरह दिन का आपको समय मिला है फिजिकल के लिए। कितने बच्चे फिजिकल तैयार कर पाएंगे? जो जिनका फिजिकल पहले से तैयार था वो बच्चे गए हैं देने, और जो बच्चे सोच रहे थे कि रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद हम ट्राई करेंगे, ये वही बच्चे हैं, ये बत्तीस हजार बच्चे हैं, ठीक है। और ये चीज आपके एसएससी जीडी के एग्जाम में भी यही होने वाला है, ठीक, ध्यान रखिएगा। उसमें भी बहुत जल्दी एक शॉर्ट नोटिस पे आपका फिजिकल कराया जाएगा। और अगर आप शुरू से नहीं तैयार है तो वो दस पंद्रह दिन का समय जो भी आपको मिलेगा ना, वहां पर भी आपको दिक्कत होने वाली है। तो जो भी बच्चे हैं वो अभी से सतर्क हो जाइए, ठीक। बत्तीस हजार बच्चे नहीं गए हैं, तिरपन हजार बच्चों ने यहाँ पर फिजिकल दिया है और इसमें से आठ हजार आठ सौ तिरासी बच्चे फिजिकल में क्वालिफाई हुए, ठीक है। मतलब जो आपकी वैकेंसी है उसके आसपास बच्चे ही यहाँ पर फिजिकल में क्वालिफाई हुए, ठीक। अब फिजिकल में क्वालिफाई होने के बाद क्या हो गया, फिजिकल में क्वालिफाई हो गए, इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है तो कितने बच्चों का हुआ है, तो यहाँ पर जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है मात्र छह हजार नौ सौ छिहत्तर बच्चों का हुआ है। अब इसमें देख लीजिए, बच्चे तो आपके पास पचहत्तर पचहत्तर सौ से ज्यादा आपके पास सीट थी, लेकिन सेलेक्ट कितने हुए, छह हजार नौ सौ छिहत्तर बच्चे। क्यों हुए? क्योंकि इन्होंने फिजिकल में बच्चों को पास ही नहीं किया। फिजिकल में अगर यहाँ पर और बच्चे पास हुए होते, जो इन्होंने आठ हजार आठ सौ तिरासी किया है, अगर यहाँ पर दस हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार बच्चे पास हो गए होते फिजिकल में, तो और बहुत से बच्चे इसमें सेलेक्ट हो जाते, ठीक है, और बहुत बच्चों को यहाँ पर मौका मिलता। आप देखिए करीब छह सौ सीटें ऐसी हैं जो खाली जा रही हैं, छह हजार नौ सौ छिहत्तर लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट किया जा रहा है, वैकेंसी है सात हजार पांच सौ सैंतालीस, ठीक है। और कितने बच्चे आप फिजिकल में पास कर रहे हैं, मात्र आठ हजार आठ सौ तिरासी, ठीक। तो इसमें क्या हुआ, जरूर कोई ना कोई यहाँ पर सीट, बहुत सी सीट खाली रहेंगे, छह सात सौ सीट यहाँ पर खाली रह गए हैं। तो वो बच्चे जो अच्छा परफॉर्म करके आए थे, अगर ये फिजिकल में थोड़े से और बच्चे क्वालिफाई हो जाते तो छह सात सौ और बच्चे ऐसे थे जिनको रोजगार मिल जाता, ठीक है, जो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते। बहुत से बच्चों का ड्रीम पूछ रहा होगा कि मुझे दिल्ली पुलिस में जाना है, ठीक है, तो ये चीज यहाँ पर हो जाती, ठीक। तो यहाँ पर अब पता नहीं क्या था, इतने जल्दी के चक्कर में ये सारी गलतियां भी हो जाएंगी, किसको पता था। अब एकदम जल्दी में रिजल्ट तो आया, ठीक है, कुछ बच्चे सेलेक्ट भी हो गए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके चक्कर में छह सात सौ बच्चे जो रिजेक्ट हो गए। बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि जिनके मन में है कि सर हमारा तो पांच छह नंबर ज्यादा आया था, हमारा तो हो ही जाता, ठीक है, लेकिन फिजिकल में रिजेक्ट हो गए, ठीक। तो मैं अभी से बता दूं, आगे अभी आपके पास मौका है, ऐसा नहीं है कि यहां से अब रास्ते बंद हो चुके हैं। जीडी का एग्जाम है, यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है, तो ध्यान रखिएगा वहां पर ये गलती ना हो। अगर वहां पर आपको बीस दिन के अंदर भी फिजिकल के लिए बुलाया जाता है, तीस दिन के अंदर ही बुला लिया जाता है, तो उसके लिए भी आप बच्चे तैयार रहिएगा, ठीक है। अभी से फिजिकल एक्टिविटी चालू कर दीजिए, जिस दिन पेपर दे देते हैं उस दिन के बाद तो पूरा दिन लग जाइएगा फिजिकल में, ठीक है। अगर यहाँ पर कटऑफ देखा जाए।
तो जो यूआर से कट ऑफ गया है ये 68 गया है, ओबीसी 67, सी से 58, एससी से 50, यहाँ भी 58 है, ईडब्ल्यूएस से 50, 61 मार्क्स आपके कट ऑफ गए हैं। ठीक है, ये आपके एक्स सर्विसमैन के कट ऑफ है और इसी प्रकार आपके फीमेल्स के भी कट ऑफ यहाँ पर लगे हुए हैं। ठीक, तो फीमेल्स के जो यहाँ पर कट ऑफ गए हैं ये आपका यूआर से 61, ओबीसी से 60 नंबर, एसटी से तिरपन, एससी से 46 और ईडब्ल्यूएस से तिरपन नंबर यहाँ पर कट ऑफ गए हुए। ठीक है, तो चलिए जो बच्चों ने जिनका सिलेक्शन हो गया बहुत अच्छी बात है, आप आगे और भी तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस एग्जाम में जैसे दिल्ली पुलिस के बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि जो आगे एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, सीजीएल, सीएचएसएल, इन सब एग्जाम्स की तैयारी करते हैं। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो यूपीएससी की भी तैयारी करते हैं। ठीक, तो जिनका सिलेक्शन हो गया है आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी बच्चे गूगल फॉर्म को जरूर भरिएगा, बाकी आगे तैयारी करते रहिए। जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, यहाँ के गलतियों से आपको सीखना होगा। फिजिकल के लिए आपको हर समय तैयार रहना होगा। देखिए अभी तो ऐसा हो गया है ना कि एग्जाम में जितने प्रोसेस हैं सबके लिए आपको तैयार रहना होगा। सीजीएल के छात्र हैं, टीयर वन, टीयर टू सबके लिए तैयार रहिए, टाइपिंग के लिए भी तैयार रहिए। जिस दिन आपका टीयर टू हो रहा है उसी दिन आपका टाइपिंग भी हो जा रहा है। ठीक है, तो इन सारे प्रोसेस के लिए आप शुरू से आपको तैयार रहना होगा। ठीक, खासकर अभी जीडी वाले बच्चे जो भी होंगे इस बात को ध्यान में रखिएगा, फिजिकल के लिए तैयार रहना है। ठीक, पता चले कि आपके नंबर आए हैं 140, इतना जल्दी फिजिकल के लिए बुलाया गया कि आप फिजिकल दौड़ ही नहीं पाए। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये लिस्ट, ये जो आपका लिस्ट है, ठीक, और इसके साथ जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, सेलेक्टेड कैंडिडेट का लिस्ट आपके SSC MAKER के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल है। ठीक है, ये वो लिस्ट है जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हैं उसमें इन सब का नाम यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, बाकी बच्चे मन लगा के पढ़िए, जो भी सेलेक्टेड छात्र हैं आप सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़े गूगल फॉर्म के लिंक को खोलिएगा और गूगल फॉर्म को जरूर भर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए आपसे मिलते हैं। अब बाकी अपनी तैयारी तो जारी रहेगी, आपको हम लोग पढ़ाना जितना बेहतर हो सके उतना बेहतर कराएंगे। आपको बार बार कहा जा रहा है कि आप आगे के प्रोसेस के लिए भी तैयार रहिए। ठीक है, आपको लगता है आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो और हो जाएगा, आप पढ़ रहे हैं तो क्यों नहीं होगा, सारे बच्चों का सिलेक्शन होना है, तो आप फिजिकल के लिए भी तैयार रहिए। ठीक है, चलिए फिर से मिलेंगे सुबह की क्लास में। जो बच्चे यहाँ रह गए, आपका जीडी यूपी पुलिस कांस्टेबल सामने है, उस पर ध्यान दीजिए, क्लासों को करिए अच्छे से, मन लगा के पढ़िए और सबका सिलेक्शन होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं सुबह की क्लास में, तब तक सभी बच्चों को नमस्कार, जय हिंद।